नमस्कार, मैं हूँ रत्ना और आपका स्वागत है Ratna's home recipes में। navratri शुरू हो गए हैं। navratri की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। navratri के लिए बहुत ही बढ़िया रेसिपी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसे बनाकर तैयार करते हैं, बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती है। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कटोरी मखाने लिए हैं, जिन्हें भून लिया है। ये इस तरीके से अच्छे से क्रिस्पी हो जाने चाहिए। और यहाँ पर समा के चावल लिए हैं, इन्हें भी दो से तीन मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर मैंने भून लिया है, जिससे कि इनका कच्चापन दूर हो गया है। इन दोनों को पीस कर हम पाउडर बना लेंगे, जिससे कि जो हम रेसिपी बना रहे हैं उसमें बाइंडिंग आएगी। तो इन दोनों को पीस लेते हैं। ये भून लेने से बहुत ही बारीक हो जाते हैं, बहुत ही आराम से। तो इन्हें पीस कर मैंने तैयार कर लिया, इन्हें साइड में रखते हैं और एक मसाला बनाकर तैयार कर लेते हैं हमारी टेस्टी सी रेसिपी के लिए। तो यहाँ पर मैंने धनिया पत्ती ली है, साथ ही में इसमें अदरक डालेंगे और इसी के साथ में दो हरी मिर्चों को मैंने कट करके रखा है, इन्हें भी डाल लेंगे। एक चम्मच भुनी हुई मूँगफली डाल रही हूँ, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इससे। एक छोटा चम्मच चीनी डाली है मैंने, इसी के साथ में आधा छोटा चम्मच जीरा डाल लेंगे और इन सबको पीस लेते हैं। आप चाहें तो बारीक पीस सकते हैं, दरदरा भी पीस सकते हैं। मैंने इस तरीके से तैयार किया, इसे साइड में रख देते हैं। और दही को मैंने बांध कर रखा था पाँच से छः घंटे के लिए, उसे ले लिया है। हंकड़ बनाकर तैयार करना है। इसी तरीके से तैयार किया हुआ दही हमें लेना है। इसमें से पानी अच्छे से निकल गया है और इसमें सौ ग्राम पनीर को भी मैं डाल दे रही हूँ कद्दूकस करके। घर में बना हुआ पनीर है, आप चाहें तो मार्केट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो चम्मच मैं इसमें कद्दूकस की हुई गाजर भी डाल रही हूँ। आप vrat में जो भी चीज़ें खाते हैं इसमें आप डाल सकते हैं। तो इसमें जो हमने मिक्सचर बनाकर रखा था मसालों का, उसे डाल लेते हैं। तो सारा ही मिक्सचर हम डाल लेते हैं इसमें। इस तरीके से आप ये कबाब ज़रूर बनाकर देखिएगा, बहुत ही बढ़िया लगते हैं खाने में। अब बाकी के मसाले भी इसमें ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं एक चम्मच काजू भी ले रही हूँ। पाँच से सात काजू को मैंने कट करके डाला है। साथ ही में सेंधा नमक डालेंगे, vrat वाला नमक इसमें डाला है। आधा छोटा चम्मच काली मिर्च डालेंगे। आप चाहें तो हरी मिर्च को कट करके भी डाल सकते हैं। और इसमें जो हमने पाउडर बनाया था बाइंडिंग के लिए उसे डाल देंगे। तो सारा मैंने डाल दिया है, आप चाहें तो धीरे धीरे करते हुए डाल सकते हैं। और देख लीजिएगा बाइंडिंग हो रही है तो आप बंद भी कर सकते हैं डालना। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको अगर ये डो ज़्यादा सख्त लगे तो इसमें दो से तीन चम्मच आप पानी डाल सकते हैं। जो मेरा मिक्सचर है बिल्कुल बढ़िया बनकर तैयार हुआ है, ना ही ज़्यादा सख्त है ना बिल्कुल सॉफ्ट है। हाथों को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया। अब इन्हें शेप दे देते हैं। अपनी मनपसंद की शेप में आप इन्हें बना सकते हैं। तो मैं टिक्की जैसी शेप इन्हें दे रही हूँ। इस तरीके से बहुत ही आराम से शेप ले लेते हैं। इन्हें आप चाहें तो डीप फ्राई कर सकते हैं, सेलो फ्राई कर सकते हैं या बिना ऑयल के भी इन्हें पका सकते हैं नॉन स्टिक तवे या पैन में। तो इन्हें मैं बनाकर तैयार कर लेती हूँ। सभी को इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेते हैं और उसके बाद इन्हें पकाने के लिए चलते हैं। तो मैंने कढ़ाई में ऑयल रखा है पहले गर्म होने के लिए, बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल मैंने लिया है और इसमें इन्हें अरेंज करेंगे। जितने भी एक बार में आ जाएंगे उतने हम डाल लेंगे और इन्हें लो मीडियम फ्लेम पर पकाना है। फ्लेम को हाई बिल्कुल भी नहीं करना है। लो मीडियम फ्लेम पर इन्हें उलट पलट करते हुए बढ़िया से पका लेंगे जब तक कि इन पर बढ़िया सा कलर ना आ जाए। तीन से चार मिनट में ये जो हमारे कबाब है बनकर तैयार हो जाते हैं। इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं।
अगर एक बार आपने इन्हें बनाया तो बार बार बनाने वाले हैं, बहुत ही बढ़िया लगते हैं खाने में ये। आप धनिया पुदीने की चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं, मीठी vrat की चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बढ़िया जो हमारे कबाब है बनकर तैयार हुए हैं। इन्हें निकाल लेते हैं, बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है। और बाकी के भी हम इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेते हैं। सभी को मैंने इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लिया है। बहुत ही बढ़िया से जो हमारे कबाब है बनकर तैयार हुए हैं, इन्हें सर्व किया है। धनिया पुदीने की चटनी के साथ vrat वाली vrat वाली चटनी किस तरीके से बना सकते हैं चैनल पर आप देख सकते हैं। तोड़कर भी मैं आपको दिखा देती हूँ। अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट मुलायम जो हमारा कबाब है बनकर तैयार हुआ है। इस तरीके से आपने एक बार बनाया तो ज़रूर बार बार बनाने वाले हैं। इस navratri इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाली है। चलिए मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए, खाते रहिए।